इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं DEVYANI INTERNATIONAL लिमिटेड के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर थ्री के जो नंबर्स हैं वो पब्लिश कर दिए। तो डिस्कस करेंगे हम लोग कंपनी के कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट, सारी अर्निंग मिलियंस में इन करोड़ में बात करने वाले हम लोग। क्वार्टर थ्री का डेटा टू का, देन दिसंबर 2022 की अर्निंग थर्ड रो में, जो पिछले साल की कंपनी की क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको सारे अपडेट्स एकदम टाइमली मिलते रहे। तो दिसंबर 2022 में कंपनी की टोटल इनकम 798 करोड़ की थी, वो इस बार 847 करोड़ पे आ गई और क्वार्टर टू में 826 करोड़ की इनकम थी, वो इस बार 847 पे आ गई। तो इस बार की जो कंपनी की इनकम है वो quarter on quarter plus year on year basis दोनों ही जगह हमें बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। बात करें कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस की, जो कि होते हैं कंपनी के टोटल खर्चे, तो ईयरली खर्चे 725 करोड़ से 838 पे आ गए और क्वार्टरली 793 से 838 पे। तो जिस तरीके से कंपनी की इनकम बढ़ी तो एक्सपेंसेस भी क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं आफ्टर टैक्स कंपनी को नेट प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो दिसंबर 2022 में कंपनी को 71 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार सिर्फ और सिर्फ 5 करोड़ पे आ गए। तो काफ़ी बड़ी गिरावट है ईयरली प्रॉफिट में। क्वार्टर वाइज बात करें तो 35 करोड़ के अप्रॉक्स प्रॉफिट थे, वो इस बार 5 करोड़ पे आ गए। नंबर सारे दोस्तों मिलियंस में, इन करोड़ में डिस्कस कर रहे हैं हम। तो देख सकते हैं आप, इनकम तो बढ़ी है, उसके बावजूद हमें जो कंपनी के प्रॉफिट है वो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह हमें बढ़ते हुए देखने को मिले, क्योंकि इस बार जो एक्सपेंसेस हैं वो हमें कुछ ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं कंपनी के। देन डिस्कस करते हैं कि ईपीएस कितना देखने को मिला। प्रॉफिट कम हुआ तो ईपीएस भी 0.59 से 0.08 पे आ गया ईयरली और 0.28 से 0.08 पे। तो जिस तरीके से प्रॉफिट कम हुए, सेम कंपनी के अर्निंग पर शेयर में भी गिरावट हमें क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह देखने को मिल रही। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे DEVYANI INTERNATIONAL के नंबर्स, जो कि ड्यूरिंग मार्केट आवर्स में ही पब्लिश हुए हैं। और देख सकते हैं आप मार्केट का फिलहाल एक नॉमिनल सा नेगेटिव रिएक्शन देखने को मिल रहा है 0.70% के नियर अराउंड का। तो आपके पास DEVYANI INTERNATIONAL के कितने शेयर्स हैं, आपने कितने में खरीदारी की है, कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।